राहूल गांदी जम्मू के दो दिवस्यों दौरे पर हैं आज राहूल गांदी माता वैशनो देवी के दर्शन करेंगे राहूल पैदल ही माता के दर्बार जा रहें देर शाम आती में शामिल होंगे जिसके बाद आज वही पर रुकेंगे तो माता वैशनो देवी के दर्शन के लिए राहूल गांधी पैदल मार्च पर निकल पड़ें तस्वीरें हम आपको दिखा रहें राहूल गांधी ने फैसला किया है कि वो मा के दर्बा कटड़ा से पैदल यात्रा करेंगे तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं किस तरह से राहूल गांदी और उनके पीछे कॉंग्रिस जी कारिकरताओं की भीड नज़र आ दिया राहूल गांदी मावैशनो देवी के द्वार जाने के लिए इसी रास्ते से गे हैं आपको बता दें यह पारेंपरिक रोड है यह बानगंगा का ट्रैक है राहूल गांदी जो है यहां से निकले हैं वो पैदल ही मावैशनो देवी के द्वार जाएंगे और यह देखे यह हम तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं धरम नगरी कट्रा की यह बानगंगा की तस्वीर हैं यहां से राहूल गांदी गे हैं और यह देखिए पूरा ट्रैक हम आपको दिखा रहे हैं इसी ट्रैक से होते हुए राहूल गांदी जो है वो मावैशनो देवी के द्वार जाएंगे माता वैशनो देवी की रात को आरती में बैठेंगे रात को बवन में रुकेंगे ठीक अगले दिन जो है राहूल गांदी वापिस आजाएंगे यह आप तस्मीरें देखिए अब शरदालू जो है वो आगे जा रहे हैं कांगरेस के जो कारेकरता नेता है वो भी राहूल गांदी के साथ गहे हैं पैदल यात्रा कर रहे हैं माता से राहूल गांदी क्या मांग राहूल गांदी जम्मू के दो दिवस्या दौरे पर हैं हम आपको बता रहे हैं कि किस तरह से वो दर्शन करने के लिए वैश्णों दर्बार के लिए निकल पड़े हैं उधर बीजेपी ने राहूल के मंदिर दौरे पर सवाल उठाए हैं जिस पर राहूल गांदी ने का कि म आए मैं राश्विती करने नहीं आया हूं माता के दर्शन करने आया हूं तो देखते हैं यहां राहूल जी चिसकरी तो आप कैसे करते हैं मैं बीजेपी की स्टेट्मेंट पर रियक्ट नहीं करता हूं और मैं यहां कोई राजनेतिक झाल झाल